Om Shanti. प्यारे बाबा के साकार रूप के चले हुए उन मधुर महावाक्यों पर जिनका श्रवण हमने आज अपनी प्रातः क्लास में किया, आइए अब उसको हम मनन करें। मीठे बाबा ने आज की मुरली में भी कल की मुरली की तरह रक्षाबंधन पर समझाया है और बाबा ने कहा कि रक्षाबंधन का ये जो पर्व है ये प्रैक्टिकल जीने की यादगार है। जब प्रैक्टिकली पवित्रता के व्रत में जीते हैं तब बाबा कहते हैं कि तुम्हें राज तिलक भी मिलता है, जो बाद में जन्माष्टमी के रूप से मनाया जाता है। आइए सुनते हैं। बाबा बोले, मीठे बच्चे, इस रूहानी पढ़ाई को धारण करने के लिए बुद्धि पवित्र सोने का बर्तन चाहिए। पवित्रता की राखी बांधो तब राजाई का तिलक मिलेगा।
यानी हम सिंबल तो यानी निमित्त तौर पर प्रतीकात्मक तरीके से राखी बांधते हैं, तो देखेंगे राखी बांधी जाती है, उसके बाद तिलक लगाया जाता है। तो बाबा कहते हैं ये तो रस्म है, लेकिन इसका रियल सिग्निफिकेंस क्या है कि भगवान ने पवित्रता की धारणा के ऊपर जोर दिया कि पवित्र है तो स्वराज्य अधिकारी है, पवित्र है, मन पवित्र है तो आत्मा जो है वो सारे शरीर के इंद्रियों के द्वारा जो कार्य करवाएगी वो पवित्र होगा, अर्थात इंद्रियों पर राज्य होगा।
हम्म। हम्म।
गुलाम तो राजा नहीं कर सकता ना, अधि-, अधीन तो अधिकारी नहीं होता। इसलिए बाबा कहता है फिर राखी के बाद तिलक भी लगाते हैं। तो ये तिलक जो है पवित्रता का तिलक है। हमेशा तिलक के किस लिए लगाया जाता है? विजय का तिलक लगाया जाता है, पवित्रता का तिलक लगाया जाता है और राज तिलक लगाया जाता है। तिलक राज कई लोग अपना नाम भी रख लेते हैं। तो बाबा कहते हैं पवित्रता की धारणा से ही तुम्हारा ये जो पवित्रता का तिलक होगा, आत्मस्मृति का तिलक होगा, विकारों पर विजय का तिलक होगा, यही तुम्हें राज तिलक अधिकारी बनाएगा।
बाबा की मुरली में आज सर्टिफिकेट की बात आई थी, जो प्रश्न के रूप में लिख करके आई कि बाबा हमें पढ़ाते हैं तो बाबा कहते हैं कि बच्चे तुमको मेरे से सर्टिफिकेट भी लेना है, उसके लिए क्या पुरुषार्थ है?
पावन दुनिया में जाने के लिए पावन अर्थात लायक बनने का सर्टिफिकेट लेना।
हम्म।
जब इस समय पवित्रता का प्रण करो तब बुद्धि गोल्डन एजेड बने। पवित्रता का सर्टिफिकेट लेने के लिए बाप की राय है, तीन बातें हैं। सबसे बुद्धि योग निकाल ज्ञान चिता पर बैठो, मात पिता को फॉलो करो, दृढ़ प्रतिज्ञा करो, बाप के साथ सच्चाई से चलो।
अब देखिए, बाबा ने ये तो बातें बताई, लेकिन जो सर्टिफिकेट का शब्द आया है, आप देखेंगे जो भी कहीं पढ़ता है स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में, तो वो यूनिवर्सिटी उसको सर्टिफिकेट देती है।
हम्म।
कई लोग अपने आप को सर्टिफिकेट देना शुरू कर देते हैं, देखो जी मैं तो बहुत अच्छा हूँ, लोग मुझे समझते ही नहीं, मेरे मन को जानते ही नहीं। तो बाबा का ऐसा नहीं होता। सर्टिफिकेट पढ़ाने वाला ही देता है कि बच्चा कहाँ तक पढ़ा। फिर सर्टिफिकेट में भी कई तरह के सर्टिफिकेट होते हैं। एक सिर्फ पास का सर्टिफिकेट होता है, एक फिर पास विद ऑनर्स का सर्टिफिकेट होता है। तो बाबा इसलिए कह रहा है कि सर्टिफिकेट लेने के सारा सर्टिफिकेट है तो पवित्रता का। अब पवित्रता के लिए एक तो जो अपवित्र बनाने वाली चीज़ें हैं, देह है, देह का भान है, देह के संबंध है, इसी से विकारों की उत्पत्ति होती है, इसी से मोह ममता में व्यक्ति फंसता है, शरीर मान के शरीर की सब चीज़ों को इकट्ठी करता रहता है, उससे हटाओ, मुझे याद करो। फिर बाबा कहते हैं मेरी श्रीमत पर चलो। श्रीमत में ये भी है कि दूसरों की भी सेवा करो ताकि मन तुम्हारा बिल्कुल व्यर्थों में ना जाए, और दूसरों की सेवा नहीं करोगे तो पवित्र दुनिया में कैसे जाओगे? अन्य भी तो उसमें होने चाहिए ना। अकेला सिर्फ धारणा ही करता रहे, धारणा ही करता रहे, तो बाबा कहते हैं जो सो कल्याणकारी है वो त्रेता में जाता है, जो विश्व कल्याणकारी अर्थात सेवा करता है वो सतयुग में जाता है। कहाँ सूर्यवंशी कहाँ चंद्रवंशी। सूर्य जो है वो रोशनी देता है दूसरों को भी, अर्थात सेवा करता है। चंद्रमा जो है चमकता है दूसरों की रोशनी से, चंद्रमा तो सूर्य की रोशनी से चमकता है ना। तो बाबा कहता है आधार मूर्त बनना है या कि तुम अधीन बनना है, ये सारी बातें इसमें आती हैं।
हम्म। गीत सुनेंगे जो बाबा ने आज बजवाया है, भैया मेरे राखी के बंधन को निभा।
भैया मेरे राखी के बंधन को निभाना, भैया मेरे छोटी बहन को ना भुलाना। देखो ये नाता निभाना निभाना, भैया मेरे राखी के बंधन को निभाना, भैया मेरे छोटी बहन को ना भुलाना, भैया मेरे।
आप कुछ कहेंगे?
कि ये गीत तो दुनिया वालों ने बनाया हुआ है रस्मी तौर पर, पर इसमें भी रहस्य है। पहली बात तो ये है कि भाई बहन का जो संबंध होता है वो पवित्र होता है। अब आप देखेंगे कि कोई विवाह भी करता है तो दूसरे घर की कन्या के साथ करता है, अपनी बहन के साथ नहीं करता। वो भी किसी की बहन है, लेकिन पवित्र संबंध सबसे ज़्यादा भाई बहन का होता है दुनिया के अंदर। अब बाबा कहता है कि इस गीत में कहा गया भैया मेरे, तो आगे जाके मुरली में बाबा ने एक बहुत ही युक्ति बताई है पवित्र बनने की, कि दुनिया के अंदर तो अपवित्र, आजकल की दुनिया तो अपवित्र है, सतयुग की तरह देवी देवताएं प्रवृत्ति मार्ग वाले जिसको कहते हैं गृहस्थ को भी आश्रम कहते थे, वो तो है नहीं। तो बाबा कहते हैं कि मैं तुमको एक युक्ति बताता हूँ कि परमात्मा की संतान तो आत्माएं हैं, लेकिन ब्रह्मा के संतान जो हुए अडॉप्ट हो गए, तो संतान माता पिता की तो भाई बहन ही होते हैं ना। अगर तुम अपने आप को अडॉप्ट करके ब्रह्मा की संतान बन जाओ तो फिर तुम्हारा चाहे पति हो, पत्नी हो, बाप हो, बेटा हो, सब क्या हो गए, आत्मा रूप में भाई भाई और शारीरिक रूप में भाई बहन। तो तब तुम इस पवित्रता के बंधन को अच्छी तरह निभा सकते हो। फिर छोटी बहन क्यों कहते हैं? तो बाबा मुरलियों में कहते हैं रिगार्ड दो, किसी को भी काम करना हो तो मेरे छोटे प्लीज़, मैं आपका छोटा भाई हूँ, मेरी बात मान लो। तो रिस्पेक्ट देने के लिए ये कहा जाता है।
बाबा कहते हैं कि वास्तव में मैं तुमको ये जो बंधन बांधता हूँ वो किस लिए?
हम्म,
इस बंधन को बांधने से तुम्हें क्या फ़ायदा होगा?
हम्म,
तुम माया रावण पर तो जीत पाते ही हो, लेकिन उसके बाद तुम जगत जीत बन जाते हो।
हम्म। कहा जाता है ना, लोग ये नहीं समझते, आसानी से कह देते हैं मन जीते जगत जीत, माया जीते जगत जीत, लेकिन वो जगत जीत सिर्फ कह देते हैं, उनको इस बात का कोई रहस्य नहीं पता कि सब सचमुच तो मन को जीत जाओगे तो सारी दुनिया का राज्य तुम्हें मिल जाएगा। अर्थात ऐसी दुनिया में चले जाओगे सतयुग में जहाँ के सुख ही सुख है।
फिर बाबा ने कहा देखो मैं तुमको पढ़ाता हूँ, यह है तुम्हारी रूहानी पढ़ाई, लेकिन ये रूहानी पढ़ाई कौन से बच्चे धारण कर सकते हैं?
हम्म।
जिनकी बुद्धि जो है वो सोने के बर्तन के सदृश है। सोने के बर्तन का बाबा मिसाल देते हैं क्योंकि वो शुद्धता का प्रतीक है, और अगर बुद्धि अशुद्ध है तो ज्ञान तो उसमें ठहर नहीं सकता।
अगर गोल्डन एज में जाना है है, गोल्डन स्पून इन माउथ रखना है। तो बुद्धि भी तो गोल्डन चाहिए ना, बुद्धि भी तीन तरह की तो होती है, सतोगुनी, रजोगुनी, तमोगुनी। अब तमोगुनी बुद्धि में क्या धारण होगा, रजोगुनी बुद्धि में क्या धारण होगा, और सतोगुनी बुद्धि में क्या धारण होगा। सतोगुनी बुद्धि जो श्रीमत मिली उसको हूबहू चलेंगे। रजोगुनी बुद्धि श्रीमत पे जो अपनी मन मत से मिलती जुलती चीज़ होगी उस पर चलेंगे, बाकी में क्वेश्चन लगाएंगे, संशय करेंगे।
हम्म
और तमोगुणी को तो पता ही नहीं लगेगा श्रीमत क्या होती है, वो कहेंगे ये तो मेरे पल्ले ही नहीं पड़ रहा, ये बात।
हम्म। बाबा ने कहा है कि बच्चे जितना जितना तुम्हारी ज्ञान योग की धारणा होती जाएगी, बुद्धि पवित्र होती जाएगी और घर का खिंचाव होगा, वापस लौटने का खिंचाव होगा कि अभी आयरन एज है, फिर हमको कॉपर सिल्वर गोल्डन एज में आना है।
हम्म।
ये पढ़ाई ऐसी है जो चलते चलते फिर बाबा कहते हैं माया भी वार करती है।
अब बाबा ये कह रहा है कि जिनको मैं ज्ञान देता हूँ उनकी बुद्धि कैसी है, देवताओं को तो देता नहीं जिनकी सोने जैसी बुद्धि है। तो ये बहुत बाबा ने प्रोसेस बताया है ताकि कई बच्चे निराश भी हो जाते हैं। बाबा कहता है कि मैं ठिक्कर जैसी बुद्धि को लेकर ठाकुर जैसी बनाता हूँ। तो जब ज्ञान का परिचय देता हूँ तो तुमको स्मृति आती है कि मेरी बुद्धि तो सोने जैसी होनी चाहिए, है कैसी।
हम्म हम्म
तो जितना जितना तुम ज्ञान को धारण करते जाते हो तो स्टेजेस में तुम्हारी बुद्धि तमो प्रधान से सतो प्रधान अलॉय निकलता है। मान लीजिए सोना है, अब सोने के अंदर आपने चांदी मिला दी, फिर उसके बाद तांबा मिला दिया, फिर उसके बाद लोहा मिला दिया। अगर सोने में लोहा बना दिया, था सोना लेकिन लोहा ज़्यादा होने से क्या होगा, कि कहेंगे तो लोहा ही नज़र आ रहा है, सोने में मिलावट हो गई ना।
हम्म
फिर भगवान कहता है मैं तुम्हारे को योग अग्नि में भट्टी में डालता हूँ, पहले लोहा निकलता है, फिर उसके बाद जैसे जैसे गए थे फिर तांबा निकलता है, फिर चांदी निकलती, तब सोना बनता है।
हम्म
तो तुम्हारी भी ज्ञान योग की धारणा से स्टेजेस, पहले आयरन से तुम कॉपर तक आते हो, कई बार कॉपर में फिर नीचे आ गए, विस्मृति में आ गए, कोई गलती कर ली, फिर आयरन में चले जाते हो।
हम्म
ये सारा बाबा ने बताया, इसको पढ़ना चाहिए।
हम्म। बाबा ने कहा है चढ़कर फिर copper age, silver age, golden age में आना है।
हम्म
पढ़ते पढ़ते ज्ञान सुनते सुनते पिछाड़ी में हमारी वो गोल्डन एज बुद्धि बनेगी, तब हम ये शरीर छोड़ देंगे।
हम्म आगे भी है।
बाबा गाया हुआ गाया हुआ है पवित्रता की राखी बांधने से राज तिलक मिलेगा।
हम्म
सो तुम बच्चे अब जानते हो हमको राजाई प्राप्त करने के लिए पवित्रता की प्रतिज्ञा करनी है।
हम्म
ज्ञान और योग की धारणा करने में कितना समय लगता है? गोल्डन एज से आयरन एज तक तो पाँच हजार वर्ष, अब तो पढ़ना है, सो इस एक जन्म में ही होना है।
यानी गोल्डन से आयरन में पाँच हज़ार और आयरन से गोल्डन सिर्फ संगम पर, ये बाबा इम्पोर्टेंस बता रहा है।
इसको बाबा ने कहा जितना ऊंच पढ़ते जाएंगे खुशी बढ़ती जाएगी। राजधानी स्थापन कर रहे हैं बुद्धि योग और ज्ञान बल से।
बल होता ना, तो बल शक्ति से ही काम होता है। तो बाबा कहता है योग लगाने से और ज्ञान, नॉलेज is power, योग भी एक बल है। तो इन दोनों के आधार पर, तुम दोनों शक्तियों के आधार पर तुम आगे बढ़ते जा रहे हो, आयरन एज से गोल्डन एज की तरफ जा रहे हो।
बाबा कहते हैं जब तुम राखी बांधते हो तो समझाना चाहिए कि हमने पाँच हजार साल पहले भी आपको बांधी थी और पावन बनने की हम ये संदेश लेकर के आपके पास आए थे।
हम्म। हाँ। हम्म।
ये कोई एक दिन की बात नहीं है, परंतु ये प्रतिज्ञा की बात है।
हम्म। अब तो सारे फेस्टिवल एक दिन के होते हैं ना, दिवाली आई एक दिन आई, उसके बाद फिर वैसा ही, तो राखी आई उस दिन बंधन बंधवाया एक दिन।
हम्म।
ये तो पूरे संगम, पूरे जीवन की बात है,
लेकिन बाबा कहते हैं ये बातें उनकी बुद्धि में नहीं बैठती जब तक कि उनका फाउंडेशन का कोर्स नहीं हो।
इसलिए सात दिन कहता है ना।
सात, सात रोज जब तक तुम गोल्डन एज में न जाओ तब तक सृष्टि का विनाश नहीं हो सकता।
हाँ।
वो समय आएगा बहुत ढेर बच्चे हो जाएंगे, रक्षाबंधन पर बड़े-बड़े आदमियों पास जाएंगे, उनको भी समझाना पड़े।
हम्म।
पतित पावन बाप इस पतित दुनिया को पावन बनाने संगम पर आते हैं।
हाँ, बाबा कहता है कि राखी का संदेश दिए बगैर राखी बांधने का कोई पर्पज़ नहीं है।
हम्म।
उनको बताओ कि कल पहले भी हम आए थे, पाँच हज़ार वो हैरान हो गए। फिर उनको बताओ राखी का महत्व क्या है, पति से पावन बनना है, भगवान आकर के बनाते हैं और अब वो आया हुआ है।
फिर बाबा कहते हैं उनको ये भी रियलाइज कराओ कि महाभारत लड़ाई सामने है और रावण तुम्हारा दुश्मन है, बाकी तो छोटे-छोटे जिस्मानी दुश्मन है, भारत का सबसे बड़ा दुश्मन रावण है, इसलिए पवित्रता की राखी बांधनी है, प्रतिज्ञा करनी है, तब इस भारत को श्रेष्ठाचारी बना सकेंगे।
हाँ। हम्म। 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 हाँ, ये क्वेश्चन सारे एक व्यक्ति का नहीं है, सारे भारत का है। और बाबा कहते हैं छोटे छोटे दुश्मनों के पीछे लगे हुए हो, लेकिन जो जड़ है, मूल है, उसको मार दोगे, बाकी आप ही मर जाते हैं।
हम्म,
सेना के अंदर भी ऐसे ही होता है ना, अगर राजा को बंदी बना लो तो सारी सेना अपने आप ही बंदी बन जाती है। तो रावण को जीतना, रावण तुम्हारा दुश्मन है और रावण पांच विकार है।
हम्म, हम्म।
फिर बाबा बाबा ने जो आज बात पर जोर दिया है कि बाबा कहते हैं जब तक तुम समझाते नहीं हो ना, बिना समझाए ऐसे ही राखी बांध देने का कोई फायदा नहीं है।
वो तो दुनिया भी बांधती, रस्मी तौर पर लोग राखी बंधवा लेते हैं, वो समझते कुछ पैसे लेने आए हैं।
हम्म हम्म
बाबा ने मुरली में ये भी कहा कि उनको कहो कि ऐसे नहीं हम कुछ पैसे लेने आए हैं, हम कुछ देने आए हैं। या बाबा कभी कभी कहते कहो खोटे पैसे लेने आए हैं। खोटे, वो कहेंगे खोटे पैसे क्या होते हैं, तो हमारे तुम्हारे पास हैं, हैं क्या तो दे दो।
हम्म।
फिर उसको कहते हैं पांच विकार।
बाबा कहते हैं ये भी समझाना पड़ता है कि भारत पवित्र था, सोने की चिड़िया थी, अभी पतित है लोहे की चिड़िया।
हाँ।
बाप का परिचय देकर बोलो कि मानते हो कि बरोबर बाप ब्रह्मा द्वारा वर्षा देते हैं।
हम्म,
बाप कहते हैं मुझे याद करो, चौरासी जन्म पूरे हुए, माया से हार खाई, अब फिर माया पर जीत पानी है।
हम्म। यानी उनको हिम्मत दिलाने के लिए हम जाके कहें पति दुनिया को पावन बनाना है, कलयुग को सतयुग बनाना है, तो सोचेंगे क्या बोल रहे हैं। तब बाबा कहते हैं उनको याद कराओ कि भारत सोने की चिड़िया कहते हो कि कहते हो, भारत में दूध घी की नदियां बहती थी, अहिंसा परमो धर्म था, शेर गाय एक। जब उनको याद कराओगे और कहोगे पाँच हजार साल पहले आए थे भगवान फिर आए, तब उनको रियल लगेगा कि ये हो सकता है, हम कहाँ खड़े हैं।
तो है।
विनाश का भी दिखाओ कि देखो महाभारत लड़ाई तुम्हें दिख रही है, युद्ध की तैयारियां हैं, प्राकृतिक आपदाएं आ रही हैं, तब उनकी समझ में वो स्मृति आएगी। बोले
प्राय लोग समझते हैं ना ये पता नहीं कोई पैसे लेने के लिए आए।
हाँ, जैसे दुनिया करती है, भाई ने थोड़े से पैसे दे दिए, इस नियम बन गया ना मर्यादा, तो इसलिए वो है कि वेल्दी बनते हैं राखी बांधने से, वो उसको भूल गए।
हाँ, और बाबा कहते हैं कि तुम उनको समझाओ हम कोई पैसे लेने के लिए नहीं आए हैं, लेकिन हम आपके पास ये संदेश लेकर के आए हैं, परमात्मा का परिचय लेकर के आए हैं।
हम्म हम्म।
अब आप बुद्धि से अपनी पुरानी चीज़ों का त्याग करो। काम चिता पर बैठकर काले बन गए हो, भारत गोल्डन एजेड था, फिर उसका पुरुषार्थ करो।
यानी ब्रह्मा कुमारी, अब ये तो भारत में प्रसिद्ध हो गया है कि राखी के दिन ब्रह्मा कुमारी जाके राखी बांधती है, और कोई दुनिया में तो अपने लौकिक भाई बहनों को बांध देगा, कोई कोई जाके मिलिट्री वालों को बांध देता है, कोई जेल में भी बांध देता है। आजकल ऐसा हो गया, कोई ऑर्फन्स को, बच्चों को बांध देता है। हम देखते हैं जब राष्ट्रपति भवन इत्यादि में बहनें जाती हैं तो वहाँ पर बहुत सारे चिल्ड्रन के स्कूल वाले आए होते हैं या अंध विद्यालय वाले आए होते हैं, इस तरह से करते हैं।
फर्स्ट चांस।
लेकिन वो तो निमित्त मात्र है। लेकिन ये सारी दुनिया में अज्ञान अंधकार मचा हुआ है, इसको कैसे राखी के द्वारा ठीक किया जा सकता है, ये तो ब्रह्मा कुमारी बताती है ना। तो बाबा कहते उस नशे और फख्र से जाओ, खाली धागा नहीं बांधो बल्कि उनको ज्ञान दो।
ये एक मौका होता है।
हाँ, कई लोग ये भी कहते हैं बड़ों बड़ों के पास ब्रह्मा कुमारियाँ क्यों जाती हैं? वो समझते हैं कि ब्रह्मा कुमारियों को अपना नाम बाला करना है या बड़े से कुछ लेना है। नहीं, क्योंकि उनके पास पावर रहती है। अगर उनकी समझ में ज्ञान आएगा और वो चलेंगे उसके ऊपर तो दूसरों को भी चलाएंगे तो जल्दी काम होगा।
बाबा कहते तुमने समझाना क्या है कि सर्व का पतित पावन सद्गति दाता एक ही बाप है, पतित लायक नहीं है।
हाँ। हम्म,
भारत ही इंसॉल्वेंट दुखी हो पड़ा क्योंकि पतित है।
हम्म,
सतयुग में पावन थे तो भारत सुखी था। अब बाप कहते फिर से पावन बनो, ऑर्डिनेंस निकालो। बाबा कहते हैं कि भारत को श्रेष्ठ बनाने में माताओं की मदद चाहिए, इस पर प्रोब बनाना चाहिए, लेकिन वो ताकत बच्चों में अभी नहीं आई है।
हम्म।
जब अवस्था आत्मा की ऊंची होगी तब वो फलक आएगी।
बाबा ने इसमें एक बहुत गहरी बात बताई है कि आज माताओं के ऊपर काम विकार का अत्याचार हो रहा है। पुरुष जो है स्त्रियों को बंदी बनाते हैं, पति पत्नियों को भी ज्ञान में नहीं चलने देते, वो विकारी विकारों के कारण। तो बाबा कहते हैं उनको राखी के निमित्त ये बताओ कि राखी पवित्रता का पर्व है और काम विकार के द्वारा तो दुनिया पतित बनी है, पावन बनाने में ये माताओं का सहयोग चाहिए भगवान ने, क्योंकि माताओं बहनों के द्वारा ही भगवान राखी बंधवाता है।
हम्म, हम्म।
ज्ञान का कलश भी माताओं को दिया। इस निमित्त उनको कहो, गवर्नमेंट को कहो कि इस जो माताएं पवित्र बनना चाहती हैं उसको अलाउ किया जाए और प्रोब करो, यानी गवर्नमेंट इंक्वायरी करे कि ऐसा क्यों लोग कर रहे हैं। ये तुम्हें मौका है, लेकिन इसका ऐसा कहने की हिम्मत चाहिए। जब वो तुम्हारे में ताकत आ जाएगी तब ये बात कहोगे।
बाबा ने माताओं बहनों पर जो अत्याचार होते हैं उसके ऊपर भी कहा है।
हम्म।
बाबा कहते हैं तुम याद में रहो, तुम याद करोगे तो तुम्हारे अत्याचार भी खत्म होंगे। जितना जितना याद करेंगे तो बाबा कहते हैं उससे बाप की मदद शक्ति के रूप में मिलेगी। लेकिन हर एक का कर्म बंधन अपना अपना है और उस कर्म बंधन को काटने का तरीका भी एक ही है कि बाप को याद करो।
इसमें बाबा ने उन माताओं बहनों के लिए कहा है, कई ऐसी माताएं बहनें हैं जिनके पति उनको ज़बरदस्ती करके जुल्म करके विकारी बनाते हैं। तो बाबा ने इस मुरली में साफ साफ कहा, क्योंकि वो बेचारी बड़ी दुविधा में पड़ जाती हैं कि बाबा तो कहता है पवित्र बनो, ये हमें पवित्र बनने नहीं देते, तो उनको अपने अंदर हीन भाव आता है कि भाई हम क्या कर सकते हैं, हम तो फिर भगवान के बच्चे बन ही नहीं सकते। वो कहता है मेरी श्रीमत पर चलो, हम तो श्रीमत पर हमें चलने ही नहीं देते।
मारते हैं, पीटते हैं, कईयों की तो मृत्यु भी हो जाती है। तब बाबा ने कहा है, समझाया है कि ऐसी हालत में तुम कर ही क्या सकते हो।
क्या करो?
भगवान को याद करते जाओ। यूँ भी किसी को कोई छुरा मारता है, फांसी चढ़ाता है, पीछे लगता है, दुखी करता है, तो परमात्मा को ही पुकारता है ना, हे भगवान मेरी रक्षा करो। जैसे आज की दुनिया में बम डाल रहे हैं, अग्नि बम डाल रहे हैं, तो बेचारी खूने नाहक हो रहा है, तो जनता त्राही त्राही करके भगवान को ही पुकार रही है ना। अब भगवान भी कहता है मैं इसीलिए आ गया हूँ कि ऐसे खराब दुनिया का नाश ही कर दो, ताकि ना जालिम रहे ही ना, दुष्टों का संहार करने आता है।
हम्म। हम्म।
उसी कॉन्टेक्स्ट में बाबा ने व्यक्तिगत बताया है कि तुम मजबूर हो, तुम पुकारती हो, ऐसी हालत में कर भी कह सकते हो। और बाबा कहता है अगर तुम्हारी भगवान से लगन है और इस, इस घृणित काम से तुम सख्त नफरत करते हो, तुम्हें मजबूर किया जाता है, तो शिव बाबा को याद करते रहोगे, तुम्हारे पर दोष नहीं आएगा। ये बड़ी इम्पोर्टेंट बात है। प्रवृत्ति में जो नए लोग आते हैं, पुराने तो पक्के हो गए हैं, जिनके पति सहयोग देखते हैं वो तो और बात है। बाबा कहते हैं माताओं पर अत्याचार इसी कारण होते हैं, और किसी भी सत्संग में या धर्म स्थान में इस बात की रोक नहीं है, वहाँ कभी झगड़ा नहीं होता। लेकिन क्योंकि भगवान का ज्ञान है, यहाँ इस बात पे बहुत झगड़ा करते हैं। ब्रह्मा कुमारी, अब तो ब्रह्मा कुमारी शक्तिशाली हो गई, आप किसी कन्या को ब्रह्मा कुमारी में नहीं जाने देते थे, किसी पत्नी को नहीं जाने देते थे, इसी कारण से।
बाबा कहते हैं कि सिर्फ इतना ही काफ़ी नहीं कि हम स्वर्ग में चले जाएंगे, नहीं, लेकिन वहाँ क्या पद पाएंगे वो भी इम्पोर्टेंट है। उसका पुरुषार्थ करना है राजा रानी बनने के लिए। फिर बाबा ने आज जो लास्ट पॉइंट आज की है वो बहुत अच्छी रमणीक है। बाबा कहते तुम सब सर्जन्स हो, शिव बाबा अविनाशी गोल्डन सर्जन है, तुम भी नंबरवार सर्जन हो। समझाते समय हर एक की नब्ज देखनी है। महारथी जो है वो अच्छी नब्ज देखेंगे, तुमको पूरा गोल्डन एजेड बनना है। अभी बने नहीं है, बनने में टाइम लगता है, माया के तूफान बहुत तंग करते हैं, ये सब बातें समझनी होती हैं।
गोल्ड मेडलिस्ट भी तो सर्जन होते हैं ना, जो अच्छी तरह नब्ज देखकर मरीज के अनुसार बिना कष्ट दिए सर्जरी करते हैं। ये स्पिरिचुअल सर्जरी है।
इसके लिए करो क्या? बाबा कहते हैं कोई खराबी नहीं होनी चाहिए, सच्चाई होनी चाहिए। वरदान है सर्व शक्तियों की संपन्नता द्वारा विश्व के विघ्नों को समाप्त करने वाले विघ्न विनाशक भाव। जो सर्व शक्तियों से संपन्न है वही विघ्न विनाशक बन सकता है। विघ्न विनाशक के आगे कोई भी विघ्न आ नहीं सकता, लेकिन यदि कोई भी शक्ति की कमी होगी तो विघ्न विनाशक बन नहीं सकते। इसलिए चेक करो सर्व शक्तियों का स्टॉक भरपूर है।
इसी स्मृति नशे में रहो, सर्वशक्तियां मेरा वर्षा है, मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, तो कोई विघ्न ठहर नहीं सकता। स्लोगन है, जो सदा शुभ संकल्पों की रचना करते हैं वही डबल लाइट रहते हैं।
यानी रचना ही करो मन के, अच्छे संकल्प करोगे तो हल्के रहोगे।
ये थी बाबा की आज की मुरली। आज की मुरली में मुख्य दो बात हैं, एक है पवित्रता और दूसरा है पढ़ाई। दोनों पर ही अटेंशन देना है। पढ़ाई यानी जो बाबा पढ़ाते हैं वो सोने के बर्तन में ही टिक सकती है, बुद्धि को इतना शुद्ध रखना है। और दूसरा बाबा ने कहा पवित्रता, जिसके लिए दृढ़ प्रतिज्ञा करनी है कि प्राण जाए पर वचन न जाए। ओम शांति।